अले अबरीवान, वेलकम बेक टो माई चैनल तो आज मैं आप समझे के साथ सेर करने वाली हूं मेरी हैबीपाइजिब तो दीखिये हैबीपाइजिब मेरे हाथों में हाय मेरी और यह सिलवड की है तो ये बहुत ही जरूरी था मेरे लिए वीरे बनाना इसलिए मैंने अप लोगों के साथ सेर किया है तो दीकि ये मेरी जो हैवी पाई जेफ है काफी टाइम से मेरी से पहन रही थी लेकिन पता नहीं कैसे इसको मैंने रख दिया और कुछ दिन तक इसको नहीं देखा तो देख सकते हैं ये पाई मेरी पता नहीं कैसे एकदम काली हो गई है ऐसा लग रहा था जैसे पूरा इसमें तेजा पड़ा हुआ है और मैं कहीं इधर उधर भी नहीं रखी थी इसको मैं अपना पर्स में रखती हूँ जो जोल्री बैग होता है उसी में रखती हूँ तो रखने को वज़े से पता नहीं क्या हो गया मेरे समझ में नहीं आ रहा था और इतना मैं घबडा गई तो मेरे समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं इसको तो फटा फट मैंने इसको अच्छे तरीके से धुला है जैसे कि सिंपल सा पानी में धुला जाता है तो मैंने इसको अच्छे ते ब्रेस से दो दिया तो पानी लगा हुआ है थोड़ा सा हाथों में आप देख सकते हैं और यह जितना भी मेरा अच्छा सा पायल था जारा काला काला हो गया पता नहीं क्या हुआ कैसे हुआ तो फिर मैंने इसका फटा फट वीडियो बनाया और वीडियो बनाकर अपने मैपन के पास सेंड़ किया तो बोले के ठीक है जहां से हम लेकर आए हैं उनको दिखाएंगे तो फिर मैं यह पायल अपना लेकर गई और उन्होंने बोला ठीक है हम इची के हिसाब से हम दूस्ता पाइल आपको देदेंगे और कोई दिकत हो गई होगी तो फिर अभी तुम्हें दूसरा लेकर आचुकी हो और पहन कर दिखाओंगी और रिजाइन कैसी है कितना वजन का है सब कुछ मैं सबक्राइब करूंगे तो यह पाल में जो है ना भी चैंज हो चुकी है बस मेरे पास कि वीडियो बचा है और वीडियो बहत है तो आधा हमारे लिए खास है हमें से याद रहा है तो हमेरिका मेरे पहली जो पाल है यह इस तरीके कीथी दीजाइन ली आच्छी है इसकिप और मेरे पैल में उपक्षी लगती तो फिर मैं तो सोच रही थी कि मैसे सब्सक्राइब इतना दिमाग में नहीं आया था लेकिन मेरे आस्पेन तुरंत ही बोले कि चलो इसको हम लेकर चाहते हैं जहां से लेकर आएं तो मेरी समस्या का हल हो गया है तो अभी आप लोगी यह वीडियो देख लीजिए आगी के वीडियो जो होगी आपको नहीं पाइल उसमें देखने चैनल पर सब्सक्राइब करें थे